Hello friends, welcome to Ria's classes. तो प्रीवियस सेशन में हमने सेकेंडरी CapitalMarket के बारे में पढ़ा, उसका नेचर देखा, उसके फंक्शंस देखे एंड हमने स्टॉक एक्सचेंजेस इन इंडिया के बारे में भी देखा। आज के सेशन में हम लिस्टिंग ऑफ securities के बारे में देखेंगे कि जो securities होती है वो किस प्रकार से जो है वो लिस्ट होती है और सारे के सारे securities जो कि कंपनी इश्यू करती है या फिर कोई भी बॉडी इश्यू करती है वो डायरेक्टली जो है स्टॉक एक्सचेंज में ट्रेड नहीं होता है। Only those securities that can be traded on a particular stock exchange which have been duly approved for the purpose. So खाली वही वाले securities जो है वो ट्रेड होते हैं स्टॉक एक्सचेंज में जो कि सब पहले से ही अप्रूव्ड होता है, that is for the purpose of listed on that stock exchange. So अगर वो लिस्टेड होगा तभी वो उसका ट्रेडिंग हो सकता है। तो लिस्टिंग का यहाँ पे मतलब क्या है? अगर हम लिस्टिंग का मतलब देखें, listing implies admission of security of a company dealing on the stock exchange. तो यहाँ पे हम उस सिक्योरिटी का एडमिशन करा रहे हैं, जैसे बच्चों का एडमिशन करवाते हैं ना स्कूलों में, वैसे ही यहाँ पे जो स्टॉक एक्सचेंज है उस स्टॉक एक्सचेंज में इस कंपनी के, कंपनी ए बी सी हमने ले लिया, अगर इस कंपनी ए बी सी के जो सिक्योरिटी है उसको हम एक तरीके से लिस्ट करवा देते हैं, उसका जो है नाम चढ़ा देते हैं। जब उसका नाम चढ़ जाता है स्टॉक एक्सचेंज में तो वो जो है अवेलेबल हो जाता है वर्ल्ड वाइड पब्लिकली। और हम लोग जो है, हम लोग जैसे इन्वेस्टर है, हम जैसे इन्वेस्टर हम अपने ऐप खोलते हैं और हम अपने ऐप के थ्रू जो है इन स्टॉकों को जो है, इन शेयर को जो है हम लोग परचेज करते हैं। तो यहाँ पे लिस्टिंग का सिंपल मतलब है कि एडमिशन करवाना उस securities of a company dealing on the stock exchange. So यहाँ पे अगर कोई भी एक कंपनी, कोई भी कंपनी हो गया, कोई भी ABC company, XYZ company, अगर उसको अपना securities अगर ट्रेड करवाना है, अगर मेरी एक कंपनी है, मैं सोच रही हूँ भाई मैं भी securities इश्यू करती हूँ, फंडिंग थोड़ा रेस करती हूँ, अब मेरे को भी जो है अपने securities को ट्रेड कराना है, मुझे नहीं पता, तो फर्स्ट स्टेप मेरा यही रहेगा कि मैं अपने securities को जाके क्या करवाऊं, मेरी securities को जाके मैं लिस्टिंग कराऊं स्टॉक एक्सचेंज पे, and my securities have to get included in the list of stock exchange. So वो जो स्टॉक एक्सचेंज है जहां पे मेरे को डीलिंग करना है वहां पे मैं जाके क्या कर दूंगी, लिस्टिंग करा दूंगी अपने स्टॉक्स का। सो, क्या लिस्टिंग कराने का कोई प्रोसीजर होता है? इसका एक प्रोसीजर भी होता है, सिंपल सा प्रोसीजर रहता है। कंपनी को जो है एप्लीकेशन पहले देना होता है, जो जो इन्फॉर्मेशन मांगा गया है वो सारा इन्फॉर्मेशन जो है स्टॉक एक्सचेंज को इनको प्रोवाइड कराना पड़ेगा। Section 19(2, section 19(2 of the securities contract rules 1957। अब ये वाले जो, अ, ये वाला जो सेक्शन है 1902।
ये इसमें आपको बताया गया है कि जो मिनिमम रिक्वायरमेंट होता है लिस्टिंग ऑफ securities का, कि हमको अगर अपने securities को, मेरी एक कंपनी है, मुझे अपने securities को अगर लिस्ट कराना है तो मिनिमम आपको क्या-क्या रिक्वायरमेंट रहेगा, ये सारा इंफॉर्मेशन आपको इस पर्टिकुलर सेक्शन 19(2 का, कौन सा एक्ट का, ये जो securities कॉन्ट्रैक्ट रेगुलेशन रूल्स जो है 1957 का, इसके इस सेक्शन में, सेक्शन 19(2 में आपको ये सारा इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगा। इसके अलावा एवरी रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज, हर वो जो रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज हो गया उसको ये पावर होता है। कोई भी रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज ले लो, बीएसई आप ले लो, एनएसई ले लो, इनके पास ये पावर रहता है कि वो खुद के रूल्स भी बना सकते हैं। अब जैसे बैंक वगैरह में भी आप देख सकते हो उनके खुद के, आप ऐसा नहीं है कि एक बैंक का फॉर्म लेके दूसरे बैंक में खाता खोल लो, ऐसा नहीं है। सबका जो है अलग-अलग थोड़ा सा फॉर्म रहेगा, सबके अलग-अलग थोड़े अपने हिसाब से वो लोग जो है वो भी रूल्स वगैरह चेंज कर सकते हैं। सिमिलरली यहाँ पे भी वही रहता है कि सारे जो जितने भी रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंजेस हैं उनके पास इतना पावर रहता है कि वो अपने रूल्स खुद बनाए, अपने बायलॉज खुद बनाए कि securities जो है किस हिसाब से लिस्टिंग होगा, securities को सस्पेंड किस तरीके से किया जाए, विड्रॉल किया जाए, अगर उनको जो है प्रोहिबिट भी करना होगा वो भी किस हिसाब से प्रोहिबिट करेंगे, वो सारे रूल्स जो है वो अपने हिसाब से जो है वो बना सकते हैं। इतना उनमें जो है पावर उनको दिया गया है कि आप जो है थोड़े बहुत रूल्स जो है अपने भी बना सकते हो। बट इसके अलावा अगर हम बेसिक जो है बेसिक एलिजिबिलिटी की बात करें कि लिस्टिंग ऑफ सिक्योरिटी, अगर मेरी एक कंपनी है और मुझे, मेरी एक छोटी सी कंपनी है और अगर मुझे लिस्ट कराना है तो मैं क्या सीधा वो उठा के जाके लिस्ट करा दूं? क्या उसके लिए कोई मिनिमम एलिजिबिलिटी है कि मेरा भाई पेड अप कैपिटल इतना होना चाहिए? कुछ तो होगा। इसके भी छोटे से कुछ रूल्स होते हैं। पहला रूल ये है कि आपका जो मिनिमम इश्यूड इक्विटी कैपिटल है वो 5 करोड़ का होना चाहिए। मिनिमम इश्यूड इक्विटी कैपिटल कितने का होना चाहिए? 5 करोड़ का होना चाहिए, जिसमें से rupees 3 crore where trading is screen based. अगर पूरा का पूरा आपका स्क्रीन बेस्ड है तो वो 3 करोड़ का होना चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा रिलैक्सेशन मिल गया स्क्रीन बेस्ड वालों को। Minimum issue, minimum issued capital आपका कितना होना चाहिए? 5 करोड़ का होना चाहिए। बट if आप, if you are doing, uh, anything that is based on screen, screen based अगर है आपका सिस्टम, ट्रेडिंग आपका स्क्रीन बेस्ड वगैरह सिस्टम है तो इट इज 3 करोड़। तो मिनिमम इश्यूड इक्विटी कैपिटल उस केस में आपका 3 करोड़ होगा।
सेकेंड जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है that is with respect to minimum public offer of equity capital. तो यहाँ पे मिनिमम आप जो पब्लिक ऑफर करोगे ना इक्विटी कैपिटल का, it shall not be less than 25%। तो 25% तो होना ही होना चाहिए, उससे कम नहीं होना चाहिए। मिनिमम 25% जो है आप ऑफरिंग करोगे। तो ये दो जो है बेसिक एलिजिबिलिटी, इसके बिना तो भाई आप घुसने की सोचना भी मत। तो ये मेन रिक्वायरमेंट है, ये दो जो है वो बेसिक एलिजिबिलिटी है। जैसे अकाउंट खुलवाने जाते हो तो भाई बेसिक आपका केवाईसी होता है, बेसिक आधार कार्ड या पैन कार्ड, मतलब कुछ तो बेसिक डॉक्यूमेंट होना चाहिए। उसी तरीके से यहाँ पे जो है ये एक बेसिक चीज है कि आपका मिनिमम इश्यूड कैपिटल 5 करोड़ का होना चाहिए, बट अगर स्क्रीन बेस्ड है तो वो 3 करोड़ का होना चाहिए। And minimum public offer of equity capital जो है it shall not be less than 25%। Public offer जो है आप एटलीस्ट 25% का तो करोगे ही करोगे। ऐसा नहीं कि आप मुंह उठा के चले कि हाँ भाई मैं 10% का करूंगा, ऐसा नहीं। मिनिमम यहाँ पे रखा गया है 25%। बट यहाँ पे एक स्टार मार्क है, यहाँ पे स्टार मार्क ये है कि अगर कुछ कंडीशंस हैं, सर्टन कंडीशंस है, अगर इस कंडीशंस को आप सेटिस्फाई करते हो, अगर इन कंडीशंस को आप सेटिस्फाई करते हो तो क्या होगा, आपका ये 25% घटा के आपका 10% भी आप कर सकते हो। यानी कि आप जो है 10% पे भी जो है minimum public offer of equity capital जो है वो आपका 10% रह जाएगा उस केस में। सो ये आपका कुछ ना कुछ क्या है, बेसिक एलिजिबिलिटी है जो कि चाहिए ही चाहिए to get yourself registered in any stock exchange. देखिए एक और है कंपनीज एक्ट 1956 में जो है एक है सेक्शन 73(1। Section 73(1 of companies act, companies act 1956। तो यहाँ पे जो है क्या बोला गया है, यहाँ पे ये बोला गया है कि अगर आप एक कंपनी हो एंड इफ यू वांट कि आप ऑफर करो शेयर्स या डिबेंचर्स टू द पब्लिक, किसके लिए, सब्सक्राइब करने के लिए ऑब्वियसली। अगर ऐसा करना चाहते हो आप एक प्रोस्पेक्टस वगैरह निकाल के प्रॉपर सा, तो उस केस में आपको लिस्टिंग कराना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। और लिस्टिंग आप कहाँ कराओगे, कोई भी स्टॉक एक्सचेंज में आप करवाओगे, कोई भी यानी कि कोई भी रिकॉग्नाइज्ड कोई भी रिकॉग्नाइज स्टॉक एक्सचेंज में आपका लिस्टिंग होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। विदाउट लिस्टिंग आप प्रोस्पेक्टस भी नहीं इश्यू कर सकते, विदाउट लिस्टिंग आप किसी भी प्रकार का जो है शेयर, अपने शेयर या फिर डिबेंचर पब्लिक को नहीं ऑफर कर सकते for the purpose of subscription. ठीक है, तो यहाँ पे सेक्शन 73(1 ऑफ द कंपनीज एक्ट 1956 में ये इंपॉर्टेंट, ये स्टार मार्क करके बताया गया है कि लिस्टिंग जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। शॉर्ट में यही है कि भाई लिस्टिंग करना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप जो है पब्लिकली जा रहे हो अपना शेयर या डिबेंचर लेके कि भाई आ जाओ आ जाओ सब्सक्राइब कर लो मेरे शेयर्स को, उसके लिए आपको जो है लिस्टिंग करवानी पड़ेगी किसी भी स्टॉक एक्सचेंज में, किसी भी रिकॉग्नाइज्ड स्टॉक एक्सचेंज में। Not only that, it may become mandatory for a company when the central government या फिर SEBI requires a company to do such thing under section 21 of the Securities Contract Act 1956. तो शॉर्ट में यही है कि भाई इसका सबका कहने का मतलब यही है कि आपको लिस्टिंग कराना कंपलसरी है। So before we continue, ये जो टॉपिक है, this topic is part of Unit10 CapitalMarket of the subject businessenvironment MCO4 MCOM 2ndyear IGNOU. Also, if you like all these videos that I'm sharing, do hit the like button. Do share your comments to let me know you find all this useful for your studies. Next हम देख लेते हैं कि what are the basic advantages of listing of a security. अब लिस्टिंग के बारे में हमने देख लिया और ये भी देख लिया कि लिस्टिंग जो है भाई बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उसके बिना जो है आप सब्सक्राइब, आप जो है जा नहीं सकते अपना ऑफर लेके शेयर एंड डिबेंचर को to the public for subscription purposes. Now advantages of listing हम देख लेते हैं। एडवांटेज में सबसे पहला एडवांटेज यही है कि वो public image of the company, credit worthiness, public image of the company को सिंपल इंप्रूव करने में मदद करता है। कंपनी का जो इमेज होता है वो बहुत ही ज्यादा अच्छा हो जाता है अगर आप जो है लिस्ट करा देते हो अपने securities को। सेकेंड ये रहता है कि एक कंटिन्यूअस मार्केट आपको मिल जाता है। यहाँ पे कंटिन्यूअस फॉर्म में यहाँ पे सेल एंड परचेज होता रहता है। यहाँ पे बाई और सेल जो होता है securities का कंटिन्यूअस में होता रहता है। हमेशा कोई ना कोई बायर होगा, हमेशा कोई ना कोई सेलर होगा। बायर जो है वो खरीदने को तैयार आपको मिलेगा, सेलर जो है वो बेचने को तैयार मिलेगा। तो यहाँ पे जो है बहुत ज्यादा जो है कंटिन्यूअस में जो है आपको एक कंटिन्यूअस प्रकार का मार्केट मिल जाएगा जहां पे बायर और सेलर हमेशा अवेलेबल रहेगा। तो इसका फायदा क्या है, आपको लिक्विडिटी की जो प्रॉब्लम है वो कभी नहीं आएगी।
सो लिक्विडिटी की समस्या जो है वो आपकी दूर हो जाएगी। थर्ड, अगर हम बात करें बैंक्स और, और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन होते हैं वो ऐसे कंपनीज को जो कि लिस्टेड होते हैं उनको लोन वगैरह जो है जल्दी दे देते हैं, क्योंकि उनको पता है कि लिस्टेड है मतलब कि ऑलरेडी कुछ क्राइटेरियाज जो लिस्टिंग के होते हैं वो ऑलरेडी मीट कर दिया है इसने, प्लस इसका गुडविल भी अच्छा है क्योंकि फिर इसका शेयर प्राइस वगैरह भी देख लेते हैं, गुडविल वगैरह अच्छा ही है इसका, तो इसके बेसिस पे जो है लोन वगैरह मिलने में काफी आसानी रहती है। Next, the fourth one is that it ensures disclosure of important financial information about the company on a regular basis. Regular basis में जो होता है डिस्क्लोजर आपको मिलता रहता है, इंफॉर्मेशन आपको मिलता रहता है कंपनी के बारे में, इनसाइड इंफॉर्मेशन मिलता रहता है, उन इंफॉर्मेशन के बारे में डिस्कशन होता है। जैसे आप टीवी पे देख सकते हो, स्टॉक्स जो होते हैं उस पे सुबह से लेकर रात तक एक्सपर्ट एक्सपर्ट्स लोग बैठ के जो है इस पे डिस्कशन करते रहते हैं, करते रहते हैं। पूरा का पूरा जो फाइनेंशियल फाइनेंस होता है, फाइनेंशियल डेटा होता है, उसको आपको सब कुछ इसके बारे में, कंपनी के बारे में पता रहता है। तो यहाँ पे जो ट्रांसपेरेंसी है with respect to financial information of the company, वो जो है रेगुलर बेसिस पे जो है आप डिस्क्लोज करते चले जाते हो, तो सबको पता रहता है कि भाई आपके कंपनी में चल क्या रहा है, अच्छा चल रहा है या डूब रही है आपकी company. And the last one is that it leads to wide distribution of shares with help, which help in mobilization of resources in future by way of further issues. तो अगेन ऑब्वियसली अगर आप एक नेशनल स्टॉक एक्सचेंज जो एक, एक, एक प्रीमियर जो रीजनल स्टॉक एक्सचेंज की बात ना करके हम बीएसई या फिर अगर एनएसई इन सब की हम बात करें, अगर इनमें आप लिस्टेड हो तो आपको एक वर्ल्ड, आपको पूरे कंट्री वाइड जो है आपको कंट्री वाइड एक्सपोजर यहाँ पे मिल जाता है। कंट्री वाइड एक्सपोजर आपको यहाँ पे मिल जाता है, तो उससे फायदा आप ही को होता है, आपके स्टॉक को होता है, और आपको जो है फर्दर आपको जो फ्यूचर में जो मिलने वाला जो आपका जो भी लिक्विडिटी की प्रॉब्लम है वो नहीं रहेगी, आपका गुडविल बना रहेगा, नए नए इन्वेस्टर इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज जो है आपके पास जो है नए तरीके का आता रहेगा। तो ये सारा जो है फायदा ही है। तो एक तरीके के आपका जो शेयर है वो उसका वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूशन चलता रहेगा, वाइड डिस्ट्रीब्यूशन वहां पे उसका चलता रहेगा। So all these are the advantages of listing of securities on a stock exchange. So यहाँ पे एक और बात ध्यान रखने की है कि भाई ये कंपनी को हमने लिस्ट तो करा दिया, ठीक है, लिस्ट करा दिया, कंपनी का नाम चढ़ गया स्टॉक एक्सचेंज में। अब स्टॉक एक्सचेंज में हमारी कंपनी का नाम चढ़ गया, इसका मतलब ये नहीं है कि हमारी कंपनी बहुत ही महान कंपनी है या फिर इसका गुडविल बहुत ही अच्छा है, बहुत ही ज्यादा पक्का पक्का अगर कोई इन्वेस्टर इसके शेयर लेगा तो उसको प्रॉफिट ही प्रॉफिट होगा, इसकी गारंटी बिल्कुल नहीं है। इसकी गारंटी बिल्कुल क्यों नहीं है?
ये इसलिए नहीं है कि भाई लिस्टिंग ऑफ सिक्योरिटी का मतलब यही है कि जिस टाइम पे लिस्टिंग हो रहा था ना उस टाइम पे जो है सारे जो रिक्वायरमेंट थे लिस्टिंग के वो सारे रिक्वायरमेंट जो है ये कंपनी उस टाइम पे मीट कर गई। बट फ्यूचर में क्या होता है, वो क्या लॉस होता है या प्रॉफिट होता है, भाई वो सब तो जो फ्यूचर में उसके फाइनेंशियल रिजल्ट से ही पता लगेगा। बट कहने का मतलब यह है कि listing of security does not guarantee the financial soundness या फिर प्रॉफिटेबिलिटी ऑफ कंपनी। ऐसा नहीं है कि लिस्टेड है तो भाई प्रॉफिट ही प्रॉफिट देगी, ऐसा जरूरी नहीं है, वो लॉस में भी जा सकता है। So that's it for this session. Thank you so much for watching. Like, share and subscribe to Ria's Classes. Thank you and bye bye.